ये कहानी हैं अमरित सर के दो नाबालिक मासूम भाईयों की, जो रोजाना 24 किलोमेटर दूर अपने गाउं से पिता का ढाबा चलाने के लिए आते हैं। दरसल साल 2021 में पैसो की तंगी के चलते उनके पिता की मोत हो गई थी। जब सिर से पिता का साया उठा, तो घर चलाने की जिम्मेदारी इन दोनों भाईयों के कंदे पर आ गई। लोगों की लाइन लगेगी और जल्दी मैं भी वहाँ पर खाना खाने आऊंगा। दोस्तों इस कहानी से सीख मिलती है कि मुश्किले और मुसीबतें जिन्दगी में आम हैं। अगर होसला बुलंद हो तो मुठी में हर काम है। लोगों के रगिन आम होसला बुलंद होसला बुलंद हो खाना खाने अगर पाना खाना खाना बुलंद होसला अगरा सीख मिलती है।